दोस्तों, मैं डॉक्टर कपिल, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम होम्योपैथिक मेडिसिन selenium को पढ़ेंगे। selenium आप इसे किन किन बीमारियों में उपयोग में ला सकते हैं, किन किन लक्षणों में इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, मैं पहले ही आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि selenium जो है खासकर पुरुषों की खास दवाई है। इसका जो उपयोग होता है वो मेल सेक्सुअल ऑर्गन पे होता है, मतलब पुरुषों से संबंधित जितने भी सेक्सुअल प्रॉब्लम आती हैं उनमें इसका प्रयोग विशेषकर किया जाता है। अब किन किन लक्षणों में इसको प्रयोग करना है ये हम वीडियो में आगे बात करेंगे। तो आज जिस किताब से हम इस मेडिसिन को पढ़ने जा रहे हैं इसका नाम है a text book of materia medica including Allen's key note. इसमें एलेंस की की नोट को भी इंक्लूड किया गया है बाय डॉक्टर एस के दुबे। ये मेरी फेवरेट किताब है, आप इसे देख सकते हैं। ये कॉलेज लाइफ से जब मैं फर्स्ट ईयर में था, दो हज़ार आठ, सन 2008 की बात है, मैंने फर्स्ट ईयर में इस किताब को खरीदी थी। तब से मैंने इस किताब को बहुत संभाल कर रखा हुआ है। आप देख सकते हैं मैंने खुद ही इसकी बाइंडिंग कर ली है ताकि ये मेरे पास सुरक्षित रहे। खासकर इस किताब से मुझे बहुत लगाव है। तो चलिए हम मेडिसिन को पढ़ना स्टार्ट करते हैं और जानते हैं selenium मेडिसिन को आप किन किन बीमारियों में किस तरह के लक्षणों में प्रयोग कर सकते हैं, कैसे प्रयोग करना है, किस पोटेंसी में प्रयोग करना है, ये मैं आपको वीडियो में आगे बता दूंगा। तो चलिए इसके मेन मेन सिम्टम्स, वैसे तो बहुत बड़ी मेडिसिन है, साढ़े चार पेज की मेडिसिन है दोस्तों ये। यहाँ से मेडिसिन दूसरी स्टार्ट हुई है, साढ़े चार पेज की, मतलब आप समझ सकते हैं बहुत बड़ी, बहुत ही वाइडली यूज मेडिसिन है। तो आज इसको हम शॉर्ट में पढ़ेंगे, जो इसके मेन सिम्टम है उन्हें हम जानेंगे। चलिए, great weakness, weak easily exhausted from either mental और physical labour after typhoid, typhus, debility. Great weakness, बहुत ही ज़्यादा थकावट, बहुत ही ज़्यादा कमजोरी, थोड़े भी मानसिक या फिजिकल, मेंटल वर्क करने पे या फिजिकल वर्क करने में पेशेंट को अचानक से कमजोरी आ जाती है, बहुत ही ज़्यादा थकावट महसूस होती है। थोड़ा भी काम करने के बाद पेशेंट को मन लगता है कि बस मैं अब लेट जाऊं, थोड़ा सा आराम कर लूं, सो लेता हूं। इस तरह की वीकनेस जो है selenium, इस तरह की वीकनेस में जो है selenium मेडिसिन को आप उपयोग कर सकते हैं। Irreversible desire to lie down and sleep, वही सिम्टम जो मैंने आपको अभी बता दिया कि पेशेंट का बार बार लेटे रहने का मन करता है, सो जाने का मन करता है। स्ट्रेंथ सडनली लीव्स हिम, काम करते करते कुछ ही समय में पेशेंट को ऐसा लगता है कि यार अब मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ, मुझसे नहीं हो पाएगा। तो इस तरह के जो सिम्टम्स होते हैं उनमें आप selenium मेडिसिन का उपयोग कर सकते हैं। अगला सिम्टम है very forgetful in business but during sleep dreams of what he had forgotten. जब पेशेंट व्यापार कर रहा होता है, मान लीजिए आप किसी भी तरह का व्यापार कर रहे होते हैं, उस समय पे आप चीज़ों को भूल जाते हैं। जैसे मान लीजिए आपको किसी व्यक्ति से कुछ उधार के पैसे लेने थे, आपने उसे कुछ सामान दिया हुआ था लेकिन वो पैसे आपको वसूलने थे। जब वह व्यक्ति आपके पास में आया तो आपने उससे वो पैसा लेना भूल गए, लेकिन सारा काम खत्म करने के बाद जब आप घर आए, खा पी के सो रहे हैं, तो आपको सपने में वो चीज़ दिखाई दे रही है कि मैंने क्या चीज़ गलती कर दी, मैंने क्या चीज़ भूल गया।
सोते सोते वो सारी चीज़ें आपको याद आ रही है दिन भर की कि आपने क्या काम किए थे, कहाँ पे गलती कर दी, किसे एक रुपये ज़्यादा दे दिया, किससे एक रुपये कम ले लिया, क्या आपने व्यापार में भूल चूक करी, वो सारी चीज़ें आपको रात को सोते समय याद आती हैं। यदि ये सिम्टम्स आप में पाया जा रहा है तो आपके शरीर में बीमारी कुछ भी हो, चाहे कुछ भी, आप इस मेडिसिन को उपयोग में लाएं। एक्स वाई जेड जो भी आपकी बीमारी है वो बिल्कुल ठीक होगी, क्योंकि ये इसका बहुत गाइडिंग सिम्टम है दोस्तों। चलिए इसके आगे बात करते हैं hair falls off on head, eyebrows, whiskers and genitals. बाल झड़ते हैं पेशेंट के, बाल झड़ने में जिन लोगों का हेयर फॉल हो रहा है, जैसे मुझे भी हुआ है, लेकिन मुझे तो खैर कंजेनाइटल है, गॉड गिफ्टेड, मेरे दादा नाना सब तरफ से। तो जिन लोगों के बाल झड़ रहे हैं उन लोगों को selenium मेडिसिन प्रयोग में जरूर लाना चाहिए। जिन लोगों के बाल झड़ रहे हैं, जैसे मेरे भी काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल मुझे यहाँ से हुआ है, तो जिन लोगों के बाल झड़ रहे हैं वो लोग इस मेडिसिन का प्रयोग कर सकते हैं। ऑन हेड मतलब सर, सर से बालों का झड़ना, आईब्रोज मतलब यहाँ से किसी बालों का झड़ जाना, विस्कर्स जो लोग ड्रिंक करते हैं और उनमें हेयर फॉल की समस्या आ रही है तो वो लोग भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। जेनाइटल्स मतलब आपके प्राइवेट पार्ट्स के भी यदि बाल झड़ रहे हैं तो उस कंडीशन में, मतलब बालों के झड़ने में selenium बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद एक अगला इसका सिम्टम है कॉन्स्टिपेशन में, stool large hard impact so that it required mechanical aid, मतलब इतना ज़्यादा भयानक कॉन्स्टिपेशन कि पेशेंट को स्टूल पास करने के लिए किसी मैकेनिकल चीज़ की ज़रूरत पड़ती है स्टूल को हटाने के लिए। स्टूल बहुत ही ज़्यादा लार्ज मात्रा में निकलेगा और अपने से पूरा नहीं निकल पाएगा, पेशेंट को मैकेनिकली उसे निकालना पड़ेगा। इतना भयानक कॉन्स्टिपेशन में आप इस मेडिसिन का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों ये किताब जो है मेरी फेवरेट किताब इसलिए है कि इसमें कंपैरेटिव स्टडी दी गई है। कंपैरेटिव स्टडी का मतलब होता है कि इस तरह के लक्षण और किन किन दवाइयों में पाए जाते हैं। तो ये जो कॉन्स्टिपेशन वाला सिम्टम मैंने आपको बताया कि पेशेंट को बहुत ही ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, ये किन किन और मेडिसिन में पाया जाता है वो भी यहाँ पे लिख दी गई है। एलोज में, कैलकेरिया में, सैनिकुला, सीपिया एंड सिलिशिया में भी इस तरह का लक्षण पाया जाता है कि बहुत ही भयानक कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, फिजिकली हाथ से या किसी चीज़ से स्टूल को निकालना पड़ता है, हटाना पड़ता है। तो इस तरह के कॉन्स्टिपेशन में भी आप selenium का प्रयोग कर सकते हैं। अगला सिम्टम है impotency with lewd thoughts and desire but physically impotent. Impotency मतलब होता है नपुंसकता। नपुंसकता का मतलब होता है कि आप सेक्सुअल सेक्स करने में असमर्थ हैं, आप में बहुत ही ज़्यादा सेक्सुअली वीकनेस है, बहुत ही ज़्यादा लेवेड थॉट्स के साथ में, मतलब पेशेंट्स के मन में लगातार सेक्स के विचार चल रहे होते हैं, लेकिन डिज़ायर भी बहुत ज़्यादा होती है, इच्छा भी सेक्स करने की बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन फिजिकली पेशेंट इंपॉर्टेंट होता है, शरीर उसका साथ नहीं देता, पेनिस उनका साथ नहीं देता। तो इस तरह के सिम्टम में भी आप selenium का प्रयोग करेंगे तो आपकी इंपोटेंसी दूर हो जाएगी। Involuntary dribbling of semen and prostatic fluid with ooze while sitting at stool and during sleep. Involuntary oozing हो जाना मतलब ना चाहते हुए, बिना किसी सेक्सुअल डिजायर के, बिना किसी सेक्स करते समय आपका सीमेन जो है वो पास हो जाता है, चाहे वो नाइट के समय, मतलब नाइट फैल में भी इस मेडिसिन का प्रयोग बहुत ही अच्छा होगा। नाइट फैल के पेशेंट जितने भी इस वीडियो को यदि देख रहे हैं या मेरे सीनियर्स जूनियर्स इस वीडियो को देख रहे हैं, तो नाइट फैल के पेशेंट को आप selenium मेडिसिन जरूर दीजिएगा, उनको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। इसके बाद में आता है दोस्तों माइंड सिम्टम। तो मैंने आपको बता ही दिया है कि selenium patient is very forgetful in business but he remember everything during sleep. तो जब वो सोता है तो उसे सारी चीज़ें याद आ जाती है कि उसने क्या क्या बिजनेस के लेन देन में भूल भाल कर दी है। चलिए अब इसका अगला नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम आता है male sexual symptom. This remedy is very marked action on male genital symptom and quite favorite remedy with homeopaths for all illness and abuse of sexual symptoms such as impotency, spermatorrhoea, prostatorrhea and debility, weakness of sexual organ. मतलब दोस्तों किताब में साफ-साफ लिखा हुआ है कि यह दवा सभी होम्योपैथी की, सभी होम्योपैथ्स की, सभी होम्योपैथिक डॉक्टरों की फेवरेट दवा है, बहुत ही पसंदीदा मेडिसिन है मेल्स को देने के लिए। कौन कौन से सिम्टम पे? इम्पोटेंसी मतलब नपुंसकता, स्पर्मेटोरोइया मतलब बार बार बिना किसी कारण से आपका वीर्य निकल जाना, प्रोस्टेरिया प्रोस्टेटिक फ्लूइड मतलब जो हमारी प्रोस्टेट में फ्लूइड होता है सेक्स करने के पहले जो हल्का सा वाइटिश चिकना पानी जैसा निकलता है वो पेशेंट का निकलते रहना, वीकनेस ऑफ सेक्सुअल ऑर्गन मतलब पेनिस का बहुत ही ज़्यादा वीक हो जाना। ये कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर हैं इस मेडिसिन के। इट इंक्रीज डिज़ायर, पेशेंट की डिज़ायर, पेशेंट की इच्छा सेक्स करने की बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है विथ डिक्रीज एबिलिटी, उसमें एबिलिटी नहीं बची है, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो गया है। Loss of sexual power with lascivious fancies, मतलब मन में विचार तो बहुत ज़्यादा आते हैं सेक्स को लेकर, करने को लेकर, लेकिन पावर जो है बहुत ही कम होता है। दोस्तों अब इस सिम्टम को आप बहुत ही ज़्यादा ध्यान से समझिएगा। काफ़ी सारे लोग हमसे ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करते हैं ट्रीटमेंट लेने के लिए इसी सिम्टम्स पे, जो मैं आज आपको इसी वीडियो में समझा रहा हूँ, बता रहा हूँ। अब इस वीडियो को यहाँ से ध्यान से समझिए। इरेक्शन इज स्लो, मतलब पेशेंट का पेनिस जो है स्टैंड होने में बहुत ही ज़्यादा समय लगाता है। इनसफिशियंट मतलब ढंग से इरेक्शन नहीं आते, हार्डपन पेनिस में नहीं आता। टू रैपिड इनिशिएशन मतलब जिसे अपन प्री मेच्योर इजाकुलेशन कहते हैं। यदि एक तो पेशेंट का पेनिस स्टैंड नहीं होगा, स्टैंड यदि होगा तो उसमें हार्डनेस जितना कड़कपन आना चाहिए वो नहीं आएगा। With too early ejaculation, too early initiation मतलब सेक्स करते समय पेशेंट का जो वीर्य है वो बहुत ही जल्दी स्खलित हो जाएगा, निकल जाएगा। तो इस तरह की कंडीशन में आप selenium मेडिसिन को प्रयोग में ला सकते हैं। कितना बढ़िया सिम्टम मैंने आप लोगों को बता दिया हूँ। अब इस छोटी सी चीज़ के लिए आपको मुझसे संपर्क करने या किसी दूसरे डॉक्टर से संपर्क करने की ज़रूरत नहीं है, आप इस मेडिसिन को प्रयोग कर सकते हैं। It can be compared with Agnus cactus, Caladium, Calcarea carb, Conium, Lycopodium, phosphoric acid and Staphysagria. दोस्तों यहाँ पे एक बात का विशेष ध्यान दीजिएगा, मैंने क्या बताया, ये मेरी फेवरेट किताब है। क्यों है? इसमें एस के दुबे जी ने एलेंस की नोट को भी, मतलब एक राइटर है एलन, उनकी भाषा को भी, उनके थॉट्स को भी इसी किताब में इंक्लूड कर दिया है। तो यहाँ पे किताब में पहले ही लिख दिया गया है it can be compared with Agnus cactus, मतलब इन्हीं सिम्टम्स पे जो मैंने आपको बताया मेल सिम्टम्स, उन्हीं सिम्टम्स पे एग्नस कैक्टस भी काम आती है, कैलेडियम मेडिसिन भी काम आती है, कैल्केरिया कार्ब नामक मेडिसिन भी काम आती है, conium, lycopodium, acid phos and staphysagria. इतनी दवाइयां और हैं जो इन्हीं लक्षणों पे काम करती हैं। तो यदि आपको selenium से फ़ायदा नहीं आ पा रहा है किसी कारणवश, तो आप इन मेडिसिन के सिम्टम्स को भी पढ़ सकते हैं। दोस्तों यदि आपको ये मेडिसिन जो अभी कंपेयर में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, जैसे Agnus cactus, caladium, calcarea carb, lycopodium, conium और स्टेफिसगेरिया, ये मेडिसिन भी यदि आपको पढ़ना है, इनके लक्षण भी आपको जानना है, तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करिएगा। मैं आने वाले वीडियोस के माध्यम से आपको ये मेडिसिन भी पढ़ा दूंगा ताकि आप इनके बारे में भी जान लें। तो चलिए हम अपनी एग्नस वो सॉरी selenium मेडिसिन को भी आगे समझते हैं। अब अब इसका नेक्स्ट सिम्टम्स जो है दोस्तों, बस बात ही खत्म हो गई। सारे जो सिम्टम्स हैं वो हमने शॉर्ट गाइडिंग सिम्टम्स के माध्यम से समझ लिए हैं। तो आज के वीडियो में हमने जाना कि selenium मेडिसिन जो है विशेषकर मेल सेक्सुअल ऑर्गन पे काम करती है। यदि पेनिस ढंग से स्टैंड अप नहीं हो पा रहा है, कड़कपन, हार्डनेस बाकायदा नहीं मिल पा रही है, टू अर्ली इजाकुलेशन हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा आपके मन में सेक्सुअल थॉट्स आते हैं लेकिन फिजिकली आप वीक हैं, मेंटल पावर आपका वीक हो चुका है, तो इन सभी कंडीशंस में आप selenium मेडिसिन का प्रयोग कर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो आप मिस ना करें, नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। अब बात कर देता हूं मैं आपको यहां पे यह भी बता देता हूं कि आपको ये मेडिसिन किस पावर में इस्तेमाल करनी है। तो दोस्तों selenium मेडिसिन दो पावर में विशेषकर उपयोग में लाई जाती है। पहला selenium थ्री एक्स, सबसे पहले हम थ्री एक्स इसी पावर से किसी भी मरीज की दवा शुरू करते हैं। दो महीने तक, दो से तीन महीने तक हम थ्री थ्री एक्स पावर में ही पेशेंट को कंटिन्यू करवाते हैं। इसके बाद जो है हम थर्टी पोटेंसी फिर टू हंड्रेड पोटेंसी में पेशेंट को शिफ्ट कर देते हैं जब अच्छे रिजल्ट हमें मिलने लगते हैं। कुछ समय इसका प्रयोग आपको करना पड़ सकता है। यूजुअली पेशेंट को हम छः महीने इस दवा को लेने की सलाह देते हैं और हम अपनी क्लिनिक से देते भी हैं। साथ ही साथ इसके यदि सेक्सुअल वीकनेस बहुत ज़्यादा है तो हम एविना सटाइवा, अश्वगंधा, दामियाना, नूफर लूटियम इन मदर टिंचर्स का भी प्रयोग पेशेंट की कंडीशंस के आधार पर जरूर करवाते हैं। तो दोस्तों यदि अब भी आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में आकर के मुझसे पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।